स्वागत है भाई आप सभी लोगों का maazcattlefarm का फुल कलेक्शन और बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। भाई ये वीडियो थोड़ा हट करके है क्योंकि आज मैं ओपनिंग के रिलेटेड जो कि होने वाला है 14 अप्रैल 2024 फ्रॉम 6 पीएम ऑनवर्ड्स, उसके बारे में बात करूंगा, क्या-क्या जानवर निकलेंगे, फुल डिटेल्स के बारे में बात करूंगा। तो व्लॉग को फुल देखना आराम से, टीवी में या फिर मोबाइल में आराम से लगा के फुल देखना, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दूंगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले नंबर जानवर से इन्फॉर्मेशन देते हुए। तो भाई सबसे पहले हम लोग शुरू कर रहे हैं गुच्ची से। तो भाई ये जानवर जो है ना भाई, ये मतलब एंड है maazcattlefarm जैसे 14 अप्रैल को मतलब कल जो ओपनिंग होने वाला है, ये जानवर मेरे ख्याल से भाई टाइटल रहेगा, क्योंकि भाई इसका जो लुक है ना, मैं इसके बारे में बस इतना ही कहना चाहूँगा, not so biggest but class, भाई क्लास इसमें, क्योंकि भाई इसका जो साइज़ है, इसका जो शेप है ना, इसका जो फ्रंट लुक है वो भाई इस लेवल में है कि आप लोग जब सामने से आके विटनेस कीजिएगा ना, आप लोग खुद कहिएगा कि हाँ भाई बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। इसका जो फ्रंट लुक है, जब ये खड़ा रहता है ना, अलग ही फील देता है। मैं आपको इसीलिए 4K में दिखला रहा हूँ, बट हाँ आप लोग क्वालिटी जो है वो अच्छे से देखिएगा 180p करके, ताकि आप लोगों को बेस्ट व्यू मिले। तो ये हो गया माशाल्लाह गुच्ची। एक एक करके आज आप लोगों को टोटल 10 जानवर दिखलाएंगे, एक एक करके सभी कलेक्शंस दिखलाएंगे, ताकि जब आप लोग ओपनिंग में आए ना तो माइंड सेट करके आए कि आप लोगों को कौन सा जानवर जो है वो बाहर निकलवाना है, उस हिसाब से जो है वो आप लोग डीलिंग कीजिएगा। तो इसी लाइनअप का सबसे पहले तो मैं आपको गुच्ची दिखलाया, अब जो है वो ज़ारा, इसका नाम है भाई ज़ारा। आप लोगों को क्वालिटी में जो है ना वो कोई भी डिफर नहीं मिलता होगा, एकदम आप लोगों को 180p में दिखला रहे हैं। मिल्की वाइट गाय है फ्रेंड्स, मैं आपको लिटरली बता रहा हूँ, आप लोग जब इसको सामने से देखिएगा ना तो आप लोगों को समझ में आएगा। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को दिखलाया था गुच्ची, और अभी जो मैं आप लोगों को दिखला रहा हूँ ये है ज़ारा। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ है दोनों का दोनों। तो ये हो गया, अच्छे से आप लोग इसको विटनेस कर लीजिए। और इसी लाइनअप का ये थर्ड जानवर है जिसका नाम है प्राडा। भाई ये जानवर जो है ना मतलब बहुत ज़बरदस्त हरियाणा है, तो इसको जो है आप लोग माइंड सेट करके आइए। अगर आप लोगों को पसंद है फुल मिल्की वाइट में हरियाणा जानवर और एकदम हाइट वाला, तो भाई इसको आप लोग निकलवा सकते हैं। तो आप लोग अच्छे से देख लीजिए तीन जानवर, गुच्ची, प्राडा एंड जोया, जो मैं आप लोगों को इस वीडियो का सबसे पहले मैं तीनों का तीनों को शोकेस कर दिया हूँ। तो माशाल्लाह ये था फ्रेंड्स ज़ारा। इसका जो साइज़ है और इसका जो शेप है ना वो बहुत ज़बरदस्त है, मैं आपको पर्सनली बता रहा हूँ। इसको सामने से देखिएगा, आप खुद बोलिएगा भाई ये कंप्लीट जानवर है, जिसमें पूट भी है, जिसमें साइज़ भी है और जिसमें क्लास भी है, मतलब स्किन क्वालिटी भी बहुत अच्छा है। तो ये जानवर माशाल्लाह मेरा बहुत पर्सनल फेवरेट है, ये वाला और गुच्ची, तो बहुत ज़बरदस्त है। इसीलिए मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही ये तीनों जानवर शोकेस कर दिया हूँ, ताकि आप लोगों को कोई भी शक शुबा ना रहे, माइंड सेट करके जो है ओपनिंग में आए और मेरा कोड डीवी जो है वो ज़रूर यूज़ करें, ऑफर आप लोगों को अच्छा मिलेगा। अब देखो ये है भाई क्लास बाछी।
मतलब आज आप लोग दिल भर के जानवरों को देखिए। इसका नाम है फ्रेंड्स रोज़, ज़बरदस्त बाछी है ये, ठीक है। ये आ गई कोमल। भाई साहब मतलब मैं लिटरली बता रहा हूँ, दोनों का दोनों फ्रेंड्स चीज़ है एकदम अलग चीज़ है एकदम, मतलब दोनों पेयर में जो है वो एक साथ रहती है, कोमल और रोज़। ये देखो, ये है फ्रेंड्स रोज़, इसका जो है रनिंग शॉट्स देखो। तो माशाल्लाह ये जानवर जो है वो बेस्ट प्रीमियम जानवर है। अगर आप लोगों को बेस्ट बाछी चाहिए, साइज़ वाला, छोटा फेस वाला, तो इसको ज़रूर ले सकते हैं आप लोग। ये फार्म का फ्रेंड्स रोज़ जो है वो one of the best title जानवर है और मेरा पर्सनल फेवरेट जानवर है क्योंकि छोटा फेस है और बहुत नायाब है। सच मायनों में अगर मुझसे आप पूछोगे तो ये है भाई असल शौकीन जानवर, मतलब बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और ये है भाई उसकी जोड़ीदार कोमल, इसका तो भाई जवाब ही नहीं है। ये जो बाछी है ना, मतलब जंपिंग बाछी इसका नाम होना चाहिए था। तो दोनों बहुत टॉप क्लास बाछी है। आप लोग दो, दोनों में से कुछ भी पसंद है ना तो बस एक चीज़ हमेशा याद रखना, डीवी कोड हमेशा यूज़ करना। ऑफ़र रहेगा ओपनिंग के दिन आप लोगों के लिए। आप लोग जो भी मेरा कोड डीवी यूज़ कीजिएगा ओपनिंग के दिन, आप लोगों को एक बेस्ट ऑफ़र मिलेगा उस दिन और अच्छे प्राइस में आप लोगों को जानवर मिल जाएगा अगर आप लोग अच्छे से सौदा करते हैं। तो भाई मिस मत कीजिएगा उस दिन को, छः बजे के बाद जो है शाम को ओपनिंग होगा maazcattlefarm का फोर्टीन अप्रैल संडे। तो चलो ये हो गया हम लोगों का पेयर में कोमल एंड रोज़, दोनों को आप लोगों को शोकेस कर दिए हैं। आइए अब नेक्स्ट जानवर की तरफ हम लोग मूव करते हैं। एंड फ्रेंड्स कोशिश करना कि अगर आप लोग पेयर में लेना चाहें तो दोनों को पेयर में भी आप लोग ले सकते हैं, क्योंकि ये जब भी आया है पेयर में ही एक साथ आया है और पेयर में ही एक साथ अगल बगल बंधा रहता है, तो ये दोनों का क्वालिटी एक साथ बहुत अच्छा लगता है। आइए आते हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त आंध्रा गाय की तरफ। ये जो चीज़ है ना, मतलब लाखों में एक, मतलब इसका हाइट, इसका वेट, इसका क्लास बहुत एंड है। ये जानवर मैं लिटरली बता रहा हूँ, जो बड़े गाय के शौकीन होते हैं, जो एकदम मिल्की वाइट जानवर लेना चाहते हैं, हाइट वाली गाय लेना चाहते हैं, वो भाई इसे ज़रूर लें, क्योंकि इसका भाई क्लास है। सो बिगेस्ट नहीं, ये सच में बिगेस्ट है, ये बिगेस्ट भी है, इसमें क्लास भी है। तो इसको भाई अगर बड़े गाय के शौकीन लेना चाहते हैं तो ज़रूर लें। मैं पर्सनली बता रहा हूँ, इसमें वेट बहुत अच्छा है, हाइट भाई बहुत अच्छा है और क्लास जिसको हम लोग बोलते हैं, आप लोग तो स्क्रीन में खुद देख सक रहे होंगे कि इसका जो क्लास है वो किस लेवल में है। माशाअल्लाह हर पोर्शन झालर से लेकर के वेट से लेकर के सब कुछ इसका डेवलप्ड है और खूबसूरती भी एंड लेवल है। एंड इरशाद भाई का आप लोगों के सामने इंटरव्यू भी लेके आए हैं, जो इस फार्म के ओनर हैं इरशाद भाई। एंड ओपनिंग के दिन अगर आ करके आप लोग मेरा कोड डीवी यूज़ कीजिएगा, ऑफ़र बहुत अच्छा आप लोगों को मिलेगा। और फर्स्ट डे ओपनिंग जब होता है ना तो एक अलग ऑफ़र मिलता है। तो इरशाद भाई जो इस फार्म के ओनर है, उन्होंने ये कह दिया है कि जो भी ओपनिंग के दिन आएगा और डीवी का कोड यूज़ करेगा उन लोगों के लिए ऑफ़र बहुत ज़बरदस्त मिलेगा। और मेरा कोड अगर आप लोग ना भी यूज़ करें तो बस इतना कह दे कि भाई Danial Vlogs हम लोग देखे हैं, आपके जानवर को हम लोग देखे हैं और हम लोग ओपनिंग में आपके फार्म में आए हैं, तो आप लोगों को ज़रूर, अगर आप लोगों को कोई अच्छा जानवर पसंद आएगा तो सौदे में आप लोगों का ज़रूर बेस्ट ख्याल रखा जाएगा ताकि आप लोग अपने लिए जानवर बुक कर सकें। तो ये हो गया इन्फॉर्मेशन इस जानवर की तरफ। आइए अब हम लोग नेक्स्ट जानवर देखते हैं। ये है सिम्बा। माशाल्लाह सिम्बा जो है one of the best handsome जानवर है maazcattlefarm का। तो ये भी जो है वो ओपनिंग के दिन निकल सकता है, डिपेंडेंट कि वो कस्टमर का कितना चाहत है जानवर लेने का, क्योंकि ये जानवरों को ऐसे ही इंटरव्यू में कहा गया है कि नेक्स्ट ईयर का प्लानिंग है। तो अगर किसी का भी पसंद बहुत ज़्यादा आ जाता है इस जानवर को तो ये निकाला ज़रूर जाएगा। और ओपनिंग के दिन आप लोग अगर ये जानवर को देखना चाहते हैं तो फार्म ज़रूर विजिट करें। क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है इसका, स्पेशली अगर हम लोग झालर की बात करें, खूबसूरती की बात करें तो हांसा भाई खूबसूरत होता ही है। और इसका जो है वो बहुत कम एज है, अभी सिर्फ दो दांत का है। तो चलो माशाल्लाह ये हो गया हम लोगों का सिम्बा, जो कि वन ऑफ the best जानवर है, हैंडसम जानवर है maazcattlefarm का। आप लोग आना, आप लोगों को अगर पसंद आए तो इरशाद भाई को जाकर के बोलना कि मुझे ये जानवर पसंद है, मैं ये जानवर को निकलवा करके देखना चाहता हूँ और फिर मैं जो है वो सौदा करूँगा आपसे। तो ज़रूर इरशाद भाई जो है वो उम्मीद है निकाल देंगे, क्योंकि वो बहुत अच्छे इंसान हैं और आप सभी लोगों का बात को वो ज़रूर सुनेंगे। और मैं भी वहाँ पर रहूँगा, तो आप लोग मुझसे भी मिल सकते हैं आ करके from six P M onwards. Okay, तो चलो अब हम लोग नेक्स्ट जानवर की तरफ मूव ऑन करते हैं। माशाल्लाह ये रहा फ्रेंड शान माज़, बहुत ज़बरदस्त जानवर, कांकरेज गाय और बहुत ज़बरदस्त लुक वाला जानवर। ओके, तो ये जो जानवर है one of the best quality है, जिसका झालर जो है ना भाई पूरा का पूरा पाकिस्तान का लुक तो भाई दे रहा है, क्योंकि इसका जो झालर का पोर्शन है वो निकलते ही संग गले के नीचे जो है निकलते संग जो है वो बहुत ज़्यादा नीचे गिरा हुआ है झालर का पोर्शन, तो बहुत अच्छा लगता है। तो इसे आप लोग ज़रूर देख सकते हैं ओपनिंग के दिन, सामने बंधा रहेगा, आप लोग आकर के देखें कांकरेज वाले लाइन में, तो आप लोगों को ये दिख जाएगा। ओके, ये जानवर को शोकेस करने का रीज़न ये है कि इसका जो फ्रंट लुक है और इसका जो ओवरऑल बॉडी है वो आने वाले दो महीने में बहुत आप लोगों को चेंज दिखेगा। स्पेशली इसका कलर तो आप लोगों को बहुत चेंज दिखेगा। हाँ, लेकिन इसका मोटिव जो है वो मेन नेक्स्ट ईयर का है, लेकिन फिर भी ये साल ये डिस्प्ले होगा और कलर जो है वो आप लोगों को रिफाइन मिलेगा। तो कोई भी शको शुबा नहीं रहेगी आप लोगों को शान माज़ को विटनेस करने में, क्योंकि ये है वन ऑफ the best जानवर, क्योंकि जानवर का क्वालिटी मेन है, हम लोगों को वही शोकेस करना है, तो भाई वो शोकेस कर रहे हैं। तो अच्छे से इसको देखिए। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट जानवर की तरफ।
मोहिनी। तो भाई अभी आ चुके हैं हम लोग मोहिनी की तरफ। तो जितने भी बाछी के शौकीन हैं, बाछी लवर्स हैं और संडे को 14 अप्रैल को गोलबाड़ी आ रहे हैं, तो मैं उनको बोल देना चाहता हूं कि 14 अप्रैल को आप लोगों को मोहिनी जो है ना वो मतलब पूरा जोड़ा में दिखेगी, मतलब दुल्हन बन के निकलेगी। और आप लोगों को अगर एंटिक बाछी चाहिए, मतलब एंटिक मतलब बहुत छोटा साइज़ में अलग अलग गोल मटोल बाछी चाहिए, मतलब 100% बना हुआ, तो ये जो चीज़ है ना वो दुल्हन का जोड़ा पहन के जो आप लोग के सामने जो चल रही है अभी वीडियो में, ये आप लोगों के सामने निकलेगी, आप लोग इसे ले सकते हैं। ओके, तो quality one of the best है और आप लोगों को विटनेस 180p में कराया जा रहा है 4K में, ताकि आप लोगों को शको शुबा ना रहे जानवर में, आप लोग सबका नाम से वाकिफ़ हो जाए। इसका नाम है मोहिनी और आकर के ओपनिंग में पसंद करें। सब जानवर एक एक करके निकलेंगे। देखिए हमारे इस स्क्रीन में इरशाद भाई भी हैं जो इस फार्म के ओनर हैं और सामने जो है वो मोहिनी है, मतलब एंड लेवल रिजल्ट्स दिया गया है। और आने वाले वक्त में मतलब 2 से 3 महीने में ये जानवर का कलर आप लोगों को और रिफाइन मिलेगा, मतलब लाइट छाई रहेगा, एकदम लाइट छाई, ब्लैकिश पूरा चल जाएगा। और ठंड में जो है वो जानवर जो है काले पड़ते ही हैं, तो कोई बात नहीं, गर्मी आ चुका है, आप लोगों को जानवर छाई लाइट छाई दिखेगा पूरा। ये हो गया फ्रेंड्स हम लोगों का सना, अच्छे से दिखा दिए हैं इसको भी आप लोगों को। ओके, और इसके लिए आप लोगों को जो भी रिलेटेड बात करना है आप लोग आकर के इरशाद भाई से ओपनिंग के दिन कर सकते हैं। फ्रेंड्स मैं सच बता रहा हूँ, ये जो जानवर है ना इसका कुछ कुछ मूवमेंट्स मैं डाला हूँ अपने वीडियो में, मतलब ये जो चीज़ है वो अल्लाह पाक का बनाया हुआ एक बहुत ही नायाब चीज़ है। और माशाअल्लाह हम लोग इसलिए कहते हैं कि जितनी भी तारीफ़ें हैं वो सब अल्लाह के लिए। ये जो चीज़ बना है ना वो हमारे हाथ में नहीं है, हमारे हाथ में जो है वो जानवरों को बेस्ट ट्रीटमेंट और बेस्ट खान पान देना है। बाकी जो जानवर बनता है वो अल्लाह पाक की मर्ज़ी से बनता है। तो वो जो चीज़ है आप लोग जो स्क्रीन में देख रहे हैं ना वो चीज़ अलग है। आप लोग आकर के इसको ज़रूर एक बार विटनेस करें और इरशाद भाई को बोले कि हाँ भाई मुझे ये जानवर पसंद है, मैं इसे देखना चाहता हूँ, तो ज़रूर ये आप लोगों के सामने निकलेगा, उछलेगी बहुत, तो बहुत एक्टिव है। और चलो अब हम लोग लेके आते हैं नेक्स्ट जानवर। अब आते हैं फ्रेंड्स हम लोग बैल के लाइनअप में। जितने भी बैल हैं आप लोगों को मैं अभी शोकेस कर देता हूँ। ओके देखो ये है पूरा का पूरा बैल का लाइनअप। इसमें से भी अभी और भी जानवर है पीछे जो कि ओपनिंग के लिए बचा के रखा हूँ, आप लोग उसको न्यूली ओपनिंग में देखिएगा। बाकी ऐसे आप लोग वीडियो में देख लीजिए, सब जानवर यहाँ पर खड़े हैं बैल के लाइनअप में। ये जो जानवर है इसका नाम है शेर खान। शेर खान मतलब भाई इसका वेट और इसका हाइट ये मेन चीज़ है, और क्वालिटी जो है ना इसका वो बहुत ही ज़बरदस्त है, चाहे वो हाइट की बात बोलो चाहे वो क्लास की बात बोलो, दोनों में माशाल्लाह जानवर भरपूर है। ये बैल बहुत अच्छा है, आप लोग आकर के विटनेस कर सकते हैं। ओके, इसका नाम है शेर खान, नाम आप लोग याद रखें ताकि आप लोग जब भी आए फार्म में तो आप लोग नाम से वाकिफ़ हों और जानवर को डायरेक्टली निकाल सकते हैं बाहर, तो आप लोगों को नाम वाकिफ़ रहना बहुत ज़रूरी है। ये है फ्रेंड्स जय, जे ए आई, इसका नाम है जय, और इसका जो एक जोड़ीदार है उसका नाम है वीरू, तो जय एंड वीरू। तो इसका भी क्वालिटी बहुत अच्छा, हाइट शॉर्ट में बहुत गोल मटोल बैल है।
ये हो गया फ्रेंड्स माशाल्लाह जय, मतलब ये जो भागा भूगी करता है ना जब निकलता है, मतलब अलग एक्टिवनेस है इसका, मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसको भी आप लोग विटनेस कर सकते हैं आकर के। जितने भी जानवर हैं सभी निकलेंगे, आप लोग आकर के फेयर इंजॉय करना आराम से। देखिए ओपनिंग का शेड्यूल ऐसा रहेगा कि आप लोग आइएगा आराम से एक जगह बैठ जाइए, आप लोगों का सब अरेंजमेंट रहेगा, आप लोग आराम से बैठ करके खाते पीते आराम से फेयर को एंजॉय कीजिए। इंजॉयमेंट देखना, और आप लोगों को अगर कोई भी जानवर पसंद आए बस उठ करके बोलना भाई मुझे ये जानवर पसंद है, मैं इसके बारे में सौदा करना चाहता हूँ। पर्सनली आप लोग जा कर के इरशाद भाई से सौदा कर सकते हैं। ये देखो क्वालिटी हो तो भाई ऐसा हो। जेम्स बॉन्ड का नाम तो आप लोग सुने ही होंगे। ये है भाई जेम्स बॉन्ड maazcattlefarm का। इसका जब अनलोडिंग हुआ था ना तो मैं उसका फुल व्लॉग डाला था, और अभी इसका जो है ना क्वालिटी बहुत इंप्रूव हो गया है। आप लोग ओपनिंग में जब आइएगा तो इसका हाइट बस अंदाज़ा आप लोग देख सकिएगा कितना हाइट है इसमें। तो ये हो गया हम लोगों का जय। और पिछले क्लिप में मैं आपको दिखा चुका हूँ जेम्स बॉन्ड, वो तो भाई उसका फुल क्लिप आप लोगों को ओपनिंग के वक्त ही मिलेगा। उसका हाइट और उसका जो है साइज़ का अंदाज़ा आप लोगों को ओपनिंग के दिन दिखाऊंगा। अभी ये आप लोग देख लीजिए, इसका नाम है जय, बैल है फ्रेंड्स ये वाला। कांकरेज का भी फ्रेंड्स कमी नहीं है, Kankrej one of the best है और इस फार्म का one of the best Kankrej Sartaj भी बहुत ज़बरदस्त है। मैं आपको बता रहा हूँ सरताज एंड है, जो सामने एकदम मिडल में खड़ा है ना वो है भाई सरताज, और लेफ्ट साइड में जो खड़ा है सरताज का वो है बादशाह, और राइट साइड में जो खड़ा है उसका नाम अभी रिवील नहीं हुआ है, वो भाई बहुत गोल कांकरेज है, मतलब फुटबॉल हो रहा है। तो ये पूरा का पूरा ग्रुप है, इसका नाम है दिलावर ग्रुप। तो भाई इसको ओपनिंग के दिन निकाला जाएगा। आप लोगों को कुछ भी पसंद हो आप लोग आकर के बात कर सकते हैं। ये कांकरेज तीनों का तीनों माशाल्लाह निकलेंगे, आप लोगों को कुछ भी चाहिए आप लोग आकर के बात कर सकते हैं। तो एक एक करके सब जानवर दिखला रहे हैं आज फार्म का आप लोगों को। सब जानवरों की बात हो रही है और मुफासा को भूल जाऊं ऐसा तो हो ही नहीं सकता। टाइटल जानवर maazcattlefarm का Punganur one of the best Kolkata का पंगनूर आप सबके सामने मौजूद है। मतलब इसका जो चीज़ है वो क्वालिटी तो बहुत अलग है, इसका सिंगल वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, फिर भी दिखला रहा हूँ। ओपनिंग के दिन आइएगा, रिंग में एकदम सर ऊंचा करके खड़ा रहेगा, आप लोगों का इंतज़ार करेगा। देखते हैं ये किसके पास जाता है इस साल। अभी फ़िलहाल ये आप लोगों के सामने अवेलेबल है और अब जाकर के जो है ये परफेक्टली शोकेस होगा इस ओपनिंग में। तो ये ओपनिंग के लिए आप लोग इंतज़ार कीजिए, 14 अप्रैल को आप लोगों के सामने ये निकलेगा, रिंग में खड़ा रहेगा। देखते हैं इसके लिए कौन आते हैं इसको घर ले जाने के लिए। तो अब आ रहा है एक बहुत ही ज़बरदस्त कांकरेज गाय, इसका नाम है नूरे माज। जो मैं आप लोगों को पिछला कांकरेज गाय दिखलाया था उसका नाम था शान माज और ये है नूरे माज। तो सबका अपना अपना एक पर्टिकुलर नाम है। ये जानवर को आप लोग देख लीजिए, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ये है कांकरेज गाय, इसका एक क्लिप लगाएंगे, ओके। आप लोगों को उम्मीद है समझ में आ जाएगा। ये भी निकलेगा ओपनिंग के दिन और ये बहुत ज़्यादा जो है ना एग्रेसिव है और साइज़ बहुत अच्छा बन गया, लेकिन ओके फुल वाइट हो जाएगा। आप लोगों ने मुझसे बहुत रिक्वेस्ट किया था कमेंट सेक्शन में कि हलीकर दिखाइए maazcattlefarm का, तो भाई हलीकर भी मौजूद है आप लोगों के सामने। हलीकर भी ओपनिंग के दिन निकलेगा। हांसा हलीकर है friends, one of the best height वाला हलीकर है और हांसा है स्पेशली। इसका जो एक रुआब है ना वो भाई तो आप लोग जब आइएगा उसी वक्त मैं आप लोगों को दिखलाऊंगा जब ये निकलेगा। इसका जो हाइट, इसका जो खूबसूरती है हांसा, उसका जो मतलब एंड लेवल चीज़ है वो आप लोगों को उसी दिन देखने को मिलेगा। तो मिस मत कीजिएगा, आप लोग डॉट छः बजे आ जाइएगा। और जो स्मॉलर बजट के कस्टमर्स है, जो मीडियम है, उन लोगों के लिए भी भाई बहुत अच्छा जो है वो प्राइस रेंज के हिसाब से जानवर रखा गया है। तो भाई आप लोगों को कोई भी तकलीफ़ नहीं होगी, निराश मत होके जाएं भाई, शौक करके जाएं, मैटर यही है। तो भाई छोटा रेंज से लेकर के बड़ा रेंज तक के हर जानवर रखे हैं इरशाद भाई। तो आएँ, विटनेस करें, इंजॉय करें, शौक करें और अपने लिए घर के लिए जानवर पसंद करें। ये है भाई एक ओवरऑल व्यू, जो इसका नाम है फ्रेंड्स गुच्ची, आप लोगों को दिखला चुके हैं। ये है ड्रोन शॉट। तो यही ये रिंग बना है maazcattlefarm में, जहां पर आप लोगों के लिए जानवर निकलेंगे, एक एक करके शोकेस होंगे, ताकि आप लोग एक एक करके अच्छे से व्यू देख सकें जानवरों का। और लोकेशन के लिए मैं बता दूं, maazcattlefarm लोकेटेड है लाल पीला खटाल, अगर आप लोग देखें हैं हाजी मुन्ना अंकल का, उसके जस्ट पीछे में जो है वो फार्म ये बना है। गूगल मैप्स में लोकेशन लिखा हुआ है, आप लोग गूगल मैप्स खोलें, maazcattlefarm सर्च करें, आप लोगों को पूरा गेट तक के जो है वो लोकेशन बता देगा। आप लोगों को कोई भी शक शुबा नहीं होगी आने में। गूगल मैप्स में पूरा का पूरा लोकेशन दिया हुआ है और मैं डिस्क्रिप्शन में भी जो है वो लोकेशन पिन कर दूंगा, ताकि आप लोग आराम से मोबाइल से लोकेशन देखते देखते पहुंच जाएं। ऐसे ये फार्म बमुनिया में लाल पीला खटाल के पहले में लोकेटेड है, हाजी मुन्ना अंकल के फार्म के पीछे। और ये जो है वो है ड्रोन शॉट, आप लोगों के लिए थोड़ा सा जो है ओवरऑल फार्म का व्यू दिखा दे रहा हूँ। ये है पूरा का पूरा maazcattlefarm का स्ट्रक्चर जो फार्म बना है, बीच में रिंग है, चारों तरफ जो है वो लाल बालू है, सामने जानवर निकला हुआ है जिसका नाम है मुफासा। और ये जानवर भी इसी तरह ओपनिंग के दिन निकलेगा, अपना रुआब दिखाएगा, बालू उड़ाएगा। और इसका जो लेंथ है, इसका जो साइज़ है वो आप लोगों को उसी दिन मैं दिखाऊंगा। तो चलो इस वीडियो को हम लोग एंड करते हैं मुफासा के साथ। मिलते हैं आप लोगों से ओपनिंग के दिन 14 अप्रैल। गूगल मैप्स में आप लोग लोकेशन देख सकते हैं, यहाँ पर आराम से आप लोग पहुँच जाएंगे। और ओपनिंग के दिन आकर के कोड ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि उस दिन ऑफ़र रहेगा आप सभी लोगों के लिए। मिस मत करना, आना सभी लोग, ऑल इनवाइटेड। आप लोग अपने साथ फ्रेंड्स को भी लेके आ सकते हैं, अपने रिलेटिव्स को भी लेके आ सकते हैं, आप लोगों के लिए गेट्स ओपन है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, अलविदा।